मेरी जो सलाह है कि इस लिस्ट में दी हुई सारी जो चीज़ें हैं, इन चीज़ों में से आप कोई भी एक हफ्ते में एक बार लो, बस। नमस्ते दोस्तों, भारत ऐसा देश है जिसमें कि वेजिटेरियंस सबसे ज़्यादा हैं दुनिया में। In fact, according to a recent survey, some thirty eight percent people say they are strictly vegetarian, मतलब वो अंडा भी नहीं लेते हैं, एग भी नहीं खाते हैं। और अगर आप एगिटेरियंस को वेजिटेरियन मानने लगो तो फिर तो वो सेवेंटी प्लस परसेंटेजेस पहुंच जाते हैं। सो, इतने वेजिटेरियंस होने के बावजूद क्यों भारत में डायबिटीज़ इतनी बढ़ रही है? इसका सीधा सीधा संबंध है या फिर कुछ गड़बड़ है यहाँ पे? जो सीधी बात कहने के लिए तो है कि whole world is going towards vegetarianism. Vegetarianism is increasing in U S, Europe, and they are going for more and more whole vegetarian food instead of non-vegetarian, and non-vegetarian कम हो रहा है पूरी दुनिया में। बट इंडिया अकेला ऐसा देश है जिसमें एक तो नॉन वेजिटेरियनिज्म बढ़ रहा है और जो वेजिटेरियन लोग हैं उसमें भी diabetes, high blood pressure, obesity, इन चीज़ों का इतना ज़्यादा इंसिडेंस है। तो we'll talk about that in today's conversation. What we have to do is remember this data. India is the diabetes capital of the world. लगभग ग्यारह करोड़ लोग, हमारे एक सौ चालीस सैंतालीस करोड़ लोगों में से ग्यारह करोड़ लोगों को फ्रैंक डायबिटीज़ है और लगभग पंद्रह सोलह करोड़ और उसके ऊपर ऐसे हैं जिनमें कि प्री डायबिटीज़ है। So pre diabetes is actually diabetes जिसको बस पता नहीं चला है अभी तक। मेरे पिछले कई सारे वीडियोस में आपने सुना होगा कि pre diabetes also is metabolic syndrome, बस उसको पकड़ा नहीं गया है अभी तक, that's all, क्योंकि शुगर नहीं बढ़ी हुई है और ट्रेडिशनल मीन्स पकड़ने का वही होता है। सो ये पच्चीस से सत्ताईस करोड़ लोग जो कि बीमार हैं और उनमें से अधिकतर वेजिटेरियंस हैं, ये प्रॉब्लम हमें समझनी है। एंड उसके लिए जो बेसिक चीज़ें हैं, I have made a list of at least ten types of food items जो कि वेजिटेरियंस खाते हैं। इनमें से कई चीज़ें तो ऐसी हैं आपको सोच के आश्चर्य होगा कि ये तो हेल्दी चीज़ समझता था मैं और उसके बावजूद इस लिस्ट में आ गया है। So if you want to know more, uh, listen to this video fully and like and subscribe to our channel. जैसा आप शायद जानते हो, मैं dr. mahesh wadhwani हूँ। I am cardiothoracic and vascular surgeon working at Paras Hospital और मेरी एक साइट भी है called as W W W dot cardiac second opinion dot com. इस साइट पर हम सेकंड ओपिनियन देते हैं because I am a surgeon who believes कि सर्जरी कभी भी लास्ट रिसॉर्ट ही होना चाहिए। किसी भी पर्सन की बीमारी जब तक लेट स्टेजेस तक ना हो या कम से कम रिवर्सिबल स्टेजेस के बियॉन्ड जब जा रही है तभी ही सर्जरी करनी चाहिए और हमेशा पहले कोशिश दवाइयों से करनी चाहिए। अब ऐसे क्या फूड आइटम्स हैं जो वेजिटेरियंस खाते हैं सुबह शाम रात भर? सो उनमें सबसे पहला जो नाम है वो है जूसेस।
फ्रेश फ्रूट जूसेस, आपको लगता है कि घर में कोई बीमार है तो आप बीमार को क्या करते हो, अनार का जूस या मौसम्बी का जूस या संतरे का जूस निकाल के देते हो या एप्पल का जूस निकाल के देते हो। अगर आप ये जूस घर पे खुद निकाल के भी करते हो तो भी उसमें अनहेल्दी हो जाता है वो फूड। अब केवल जूस निकाल के दिया प्योर तो एक बात हुई, बट यूजुअली अमूमन होता ही है कि जब जूस बनाते हैं तो उसमें शक्कर भी डालते हैं। अब शक्कर मिला हुआ जूस तो बहुत ही गड़बड़ है। एंड यही चीज़ अगर फ्रेश फ्रूट के बगैर भी मैं बात करूं तो जो कैंड जूसेस हैं, most of the canned juices सौ एम एल जूस में उनमें कम से कम पंद्रह से पच्चीस ग्राम तक शुगर होता है और उस पर लिखते हैं हंड्रेड परसेंट प्योर जूस। अब हंड्रेड परसेंट प्योर जूस लिखने से उसके अंदर की पंद्रह से पच्चीस ग्राम शक्कर नहीं चली जाएगी। दूसरी ऐसी चीज़ जो आपको पता होनी चाहिए बीइंग अ वेजिटेरियन, जो आपके लिए अच्छी नहीं है पर अच्छी समझते हैं, इज़ जो भी बाज़ार से आप योगर्ट लेते हो, स्वीटन योगर्ट्स। अब लोगों को ऐसा लगता है कि दही का ही फॉर्म है, फ्लेवर्ड योगर्ट है, या फिर लस्सी है, जो लस्सी बहुत फ्रीक्वेंटली लोग आजकल पी रहे हैं और आजकल तो कैंस वगैरह में भी आती है। सी एज it is, dahi is a excellent source of probiotic bacterias which are healthy, but as soon as लोगों दही में शक्कर डालने लगे तो दही गड़बड़ हो जाती है। और फिर अगर उससे लस्सी वाली कंसिस्टेंसी और लस्सी वाली शुगर डलने लग गई with lot of cream and fat in it, it's all together unhealthy. And अगर आप किसी एक इंडियन देसी वेजिटेरियन से पूछो तो लस्सी के बगैर तो वो लाइफ इमेजिन ही नहीं कर सकते हैं। So flavoured yogurts of any side जहाँ पे शक्कर डली हुई है, उसी तरीके से मिल्क के बाकी कोई भी प्रोडक्ट, श्रीखंड ले लें या जो भी ऐसे हों जिसमें शुगर काफ़ी है, those products are a problematic thing जिसको कि हम लोग समझ नहीं पाते हैं और उसको हेल्दी समझ के पीते रहते हैं। तीसरी ऐसी चीज़ जिसके लिए तो भाई हमारे सदी के महानायक भी आपके लिए आके एडवर्टाइज करते हैं, भुजियाज, नमकीन्स। अब ऐसा कोई वेजिटेरियन घर नहीं होगा जहाँ पे भुजिया और नमकीन के पैकेट आज के ज़माने में नहीं होंगे। एंड पहले किसी ज़माने में ये चीज़ें आती थी महीने में एक बार, दो महीने में एक बार। Now they have penetrated your pantry. आपकी पेंट्री में हमेशा नमकीन रहता है अधिकतर। सो, बाज़ार से लिया हुआ कोई भी तली हुई नमकीन चीज़ जिसको कि हम ओवरऑल हेल्दी समझ के भी लेते हैं, कई बार कई लोगों को मैं पूछता हूँ ये तो दाल से बना है ऐसा बोलते हैं, पर भाई फ्राइड है। और फ्राई किस चीज़ से करते हैं? <clears throat> Usually it is with the palm oil and all the cheap oils. So जो ट्रांस फैट्स के थ्रू या फिर पाम ऑयल के थ्रू फ्राई होके चीज़ें आपके पास पहुंची हैं वो अनहेल्दी हैं और आपको इसके बारे में कुछ ना कुछ ज़रूर सोचना चाहिए। इसी श्रृंखला में अगर मैं बोलूँ तो जो चाट, चाट आइटम्स कुछ हेल्दी हो सकते हैं, लाइक जो स्प्राउटेड मूंग से चाट बनाई गई या कुछ राज कचौरी टाइप की चीज़ बनाई गई जिसमें बहुत दही है और शक्कर कम है, तो ऐसी चीज़ों में कोई बुराई नहीं है। या panipuri per se is a filler जिसमें कि एम्प्टी कैलोरीज हैं, that's not so bad for your health. But most of other, जहाँ पे आलू टिक्की आ गई, जहाँ पे शक्कर डाली हुई चीज़ें आई, जहाँ पे फ्राइड आइटम्स आ गए जो कि आप बाज़ार से लेके खा रहे हैं, कचौरी समोसे ले रहे हैं, पैटीज़ ले रहे हैं, तो ये सब ऐसी चीज़ें हैं जो कि आपके लिए ग्रॉसली अनहेल्दी हैं। These are Indian versions of the fast food. Thankfully Indian version of fast food में फ्रेश बनाया जाता है, कुकिंग सेम टाइम पे की जाती है। बट जो चौथी नंबर की लिस्ट में इसमें मेरा नाम है वो that is fast food जो कि बाज़ार से आ रहा है, that is like burger या फिर कोई भी और बाज़ार से ली हुई चीज़ें। अब जो बाज़ार से ली हुई फास्ट फूड्स हम ले रहे हैं, तो फास्ट फूड ने पूरी कहानी दुनिया में बताई हुई है और वही कहानी इंडिया में अब रिपीट हो रही है। इवन वेजिटेरियंस के लिए if you see brands like who otherwise sell only chicken or non-vegetarian items across the world, in India they have an elaborate veg menu also. अब वो वेज मेन्यू उनका कैसे बनता है, जो पैटीज होती हैं वो फ्रोजन फॉर्म में ही आती हैं और फिर आपके सामने वो उसको फ्राई किया जाता है या रोस्ट किया जाता है। So in general fast food which is becoming the home food for many people, and many people are eating that thinking it is not so bad for you because it is vegetarian, इसमें मीट नहीं है. You are wrong there. Uh, See, patty which is a uh, beef patty or a mutton patty is unhealthy, no doubts about it. But at the same time veg patty which has been frozen for long, we don't know उसके क्या effects हैं, और जो भी तली हुई चीज़ ऐसी होती है वो harmful ही होती है आपके लिए। I have an announcement to make. We are hiring. I need a manager for our clinic and also for the UniHeal Heart Care Foundation, जो हमारी foundation है. The work is increasing and I want someone who is dedicated for the cause to come. So that's why I'm giving the opportunity to people who want to send me their C V uh, and work in Gurgaon, who are either in Gurgaon already or want to relocate to Gurgaon. Uh, the job is a important job because uh, the person who is coming here is going to handle all my phone calls and all my uh, patient uh, relations. So a person who has some experience, is good with English and Hindi, uh, will be very welcome on this. इसके बियॉन्ड जाएं हमारी सिक्स चीज़ के लिए जो कि सब कॉमनली ले रहे हैं is biscuits. अब बिस्किट्स तो किसी बच्चे से पूछो, अब मेरे ख्याल से तो कोई भी आपके घर में एक भी बच्चा नहीं होगा या एक भी एडल्ट नहीं होगा जो बिस्किट्स नहीं खाता हो। It's extremely rare to see people demonize the biscuits, but her biscuit, भले वो बोले कि होल व्हीट है कि मैदे वाला है या लो शुगर है, वो सब मैदे से ही बनता है, मेजॉरिटी मैदा होता है। और बेकिंग में जो शुगर कंज्यूम होती है बहुत ज़्यादा होती है, एंड बेकिंग में जो ऑयल यूज़ होता है वो पाम ऑयल होता है। इन जनरल हमेशा यही होता है। तो कोई भी बिस्किट को सस्ता बनाने के लिए जो देश के बिस्किट्स हैं, जहाँ पे इतना दुनिया भर में हम ये जी वो जी वाले बिस्किट्स खाते हैं, they are not the ones which are healthy for you. That is making your children sick and you also sick. लोग चाय को बिस्किट के बगैर लेते ही नहीं, उनको समझ में नहीं आता है कि चाय अकेली भी पी जा सकती है, और चाय में भी शक्कर मिला के ही पीना होता है ऊपर से, चाय फीकी हो सकती है, ये कंसेप्ट ही नहीं है। सो वेजिटेरियनिज्म में ये ऐसी चीज़ें जो सरप्शियसली आती जा रही हैं और बढ़ती जा रही हैं, ऐसा पहले नहीं था। एक और ऐसी ही चीज़ which you might be surprised to know is sauces. अब टोमेटो सॉस लोग भर भर के भर भर के डालते हैं। अब they don't realise कि tomato is just a flavour there, it's filler is there and there is a lot of sugar in there. So सौ ग्राम टोमेटो सॉस में चालीस ग्राम से ज़्यादा शुगर होती है। मेयोनीज जो आप लेते हैं या जो बाजार से जितने भी इस तरीके के सॉस लेते हैं उसमें तीस से पचास ग्राम तक का अलग अलग टाइप के सॉसेस में शुगर होती है and that is harmful for you. इनमें जो ऑयल डलता है again it is very unhealthy, palm और soybean oils. So in general जो भी बाजार से चीज़ें आ रही है उसमें अब आप थोड़ा समझ गए होंगे मैं किस दिशा में जा रहा हूँ। ये सब चीज़ें आपके लिए अच्छी नहीं है और they all are contributing to diabetes, hypertension, B P, heart attack, paralysis, stroke, thyroid problems, all other issues. एक चीज़ जो बचपन में मैंने देखी थी जो कि बहुत रेयर थी, like I was born and brought up in Indore. Indore बड़ा शहर है, बट इंदौर में अगर आपको मिठाई लेने जाना होता था तो एक ही शॉप होती थी बड़ी सी जब मैं छोटा बच्चा था, और शॉप पे जाके दूर से मिठाई लेके आना वाज अ रेयरिटी, साल में एक बार दो बार दिवाली या किसी फंक्शन पे ही होता था। आजकल तो आप किसी से मिलने जाओ तो मिठाई का पैकेट लेके जाते हो, और मिठाई के इतने इतने डिफरेंट टाइप्स हैं। सो ईच एंड एवरी मिठाई जो आप बाजार से ले रहे हो it is grossly unhealthy. And उसको मुझे तो पता है कितने लोग हैं जो लड्डू का पैकेट आया या डब्बा आया लड्डू का, शाम तक ख़त्म हो जाता है अगर सुबह से आया तो। In fact would you believe, being a doctor, मुझे हर त्यौहार पे इतनी सारी मिठाई के पैकेट्स आते हैं and I do not take even a single packet home. सारा हॉस्पिटल में डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है एंड हॉस्पिटल के इतने सारे employees are happy eating the sweets because sweets और मिठाई एक कल्चर है हमारा और हमें अच्छा लगता है, बट अति किसी भी चीज़ की ख़राब होती है। ऐसे ही और प्रोडक्ट्स अगर हम देखने जाएं तो जो कॉमनेस्ट चीज़ है it is like colas. अब कोलास हो, थम्स अप हो, हो जो भी इस तरीके के ब्रांड्स हो, सब में extremely high amount of sugar is there and हफ्ते में एक बार दो बार तो सबका हो ही जाता है। अभी गर्मियाँ आने वाली हैं और कोलास के अलावा आप देखें तो शुगर केन जूस भी बोलें तो उसी कैटेगरी में आता है, या फ्रेश जूसेस जैसे मैंने पहले भी बोला है वैसी कैटेगरी में आता है। जहाँ शुगर डल गई और वो लिक्विड आप पी रहे हो, it is unhealthy for you.
Fruit खाइए, फ्रूट जूस मत पीजिए, यही कहने का पर्पस है आपको। uh, सबसे बड़ी चीज़ जो एंड में है मैंने रखी इस चीज़ के लिए is your whole grains. अब आप आटा और चावल जो रोज़ खाते हैं, अनाज जो हम रोज़ खाते हैं, अब उसमें मैदा तो is a strict no no. मैदा को तो आपको ये समझना है कि मैदा शुगर का कज़न है, and you have you know my views about sugar, and if you have not seen, please see the videos I have made on sugar previously. So maida is like a simple carb which is going to be digested very rapidly and give you a sugar spike inside. But even आटा जो हम जिस तरीके से आजकल रोटी वगैरह लेते हैं, सो एवरेज पर्सन चार रोटी एक टाइम पे, तीन रोटी एक टाइम पे, छः छः रोटी एक टाइम पे, that's a problem. या फिर साउथ इंडियन डाइट्स में भी देखेंगे तो बड़ा सा जब होगा बंडल राइस का और उसमें थोड़ी थोड़ी सब्जी डाली जाती है। सो, ये जो एक्स्ट्रा कार्ब्स हम ले रहे हैं they are disproportionate. अगर एक या दो रोटी खाते हैं it's fine. So all this I am telling for non growing people, like जो अपनी हाइट अचीव कर चुके हैं, से बीस बाईस पच्चीस साल के ऊपर के लोग, या फिर एटलीस्ट ऐसे लोग जो पैंतीस चालीस के पार पहुंच चुके हैं, उन लोगों ने अपनी रोटी कम करनी चाहिए, चावल कम करने चाहिए, दाल और सब्जियां बढ़ाना चाहिए। जितना दाल और सब्जियां बढ़ाएंगे आपके लिए अच्छा रहेगा। और प्रोटीन्स ज़रूरी हैं, तो प्रोटीन खाना वेजिटेरियंस के लिए और ज़्यादा ज़रूरी है। फिलिंग के लिए आपको प्रोटीन इसेंशियल है। सो इंसुलिन रेजिस्टेंस आने का सबसे बड़ा रीज़न यही हो जाता है कि कार्ब्स बहुत ज़्यादा हो जाते हैं डाइट में। And now we are living in a world where there is a opposite spectrum कि लो कार्ब डाइट को बहुत अच्छा हेल्दी माना जाता है। In fact American Heart Association right now says कि जो low low carbohydrate with slightly higher fat diet is healthy. It is not like keto diet. Keto diet को अभी भी एंडोर्स किसी ने भी नहीं किया है। You know my views on keto diet also, you can go back and see my video on that. But at least high carb diet is not good for you. आप वेजीज खाओ, फ्रेश वेजीज खाओ, सॉटेड वेजीज खाओ, सब्जियां जब बनाओ तो उसमें ग्रेवी तरी कम बनाओ। ऐसे वेजिटेबल जब आप राइस और चावल, राइस और रोटी के साथ खाते हैं तो उसमें रोटी और चावल कम खाएं, सब्जियां ज़्यादा खाएं, दाल ज़्यादा खाएं। ऐसा करने से आपको हार्ट की प्रॉब्लम नहीं होगी, डायबिटीज़ की प्रॉब्लम नहीं होगी, हाई बी पी की प्रॉब्लम नहीं होगी। मेटाबॉलिक सिंड्रोम को इन्वाइट करने के लिए ये सब चीज़ें सबसे आगे हैं। एक और चीज़ जो मैंने नहीं की बट वो बहुत ऑब्वियस है, just for completion sake I will say the confectioneries, the toffees and chocolates and the sweets जो कि आप बाजार से ऐसे लेके खाते हो, तो हर बच्चे को toffee is given as a prize और a chocolate is given as a prize. Trust me on this, आप एक एडिक्ट तैयार कर रहे हो। अगर आप इस तरीके से बच्चों को टॉफ़ी पे टॉफ़ी देते रहोगे बचपन से तो आपने एक शुगर एडिक्ट अपने घर में वैसे ही तैयार कर लिया है। जिनको बचपन से ऐसी टॉफ़ीज़ मिलती हैं उनके माउथ का रीसेट ऐसा हो जाता है कि जब तक चीज़ मीठी ना हो उनको पसंद नहीं आती। And then they start adding sugar in everything and eventually by the time they are thirties diabetes शुरू हो गया है, बी पी शुरू हो गया है, मोटापा आ गया है। We are seeing in Gurgaon very frequently nowadays.
So I hope इन चीज़ों से आपको थोड़ा नया इन्फॉर्मेशन मिला हो या कहीं ना कहीं आपको इंट्रोस्पेक्शन का आ, कुछ ना कुछ उसमें सॉल्यूशन पता चला हो। मेरी जो सलाह है कि इस लिस्ट में दी हुई सारी जो चीज़ें हैं, इन चीज़ों में से आप कोई भी एक हफ्ते में एक बार लो बस। रोटी ऑफकोर्स कम करके डेली लेंगे आप, या चावल डेली लेंगे, that's fine, but in small amount. Rest all the items which I have listed, एक नियम बना लीजिए कि हफ्ते में एक बार ही लस्सी पीऊंगा, अगर लस्सी पी ली है तो फिर मैं कुछ और ऐसी कन्फेक्शनरी या चॉकलेट्स वगैरह नहीं लूँगा। इन दसों में से एक ही चीज़ आप हफ्ते में एक बार करें, that's all. अगर आप ऐसा कर पाते हो तो आपकी सेहत डेफिनेटली बहुत अच्छी होगी and you will come back to thank me on this. Thank you.